आज हम आलू और लाल पत्ता गोभी की सिंपल और बहुत टेस्टी सब्जी बनाएंगे। अगर आप हरी पत्ता गोभी खाना पसंद करते हैं तो आप इसे भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 300 ग्राम पत्ता गोभी को कट कर लिया है, साथ ही दो आलू को कट करके लिया है। अब हम एक बाउल में एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लेंगे, ये ऑप्शनल है। अब इसमें थोड़ा पानी डालकर मसालों का पेस्ट तैयार कर लेंगे। देखिए हमने मसालों का पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे और कढ़ाई में दो बड़े चम्मच ऑयल लेंगे। ऑयल के अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें आधा चम्मच जीरा और दो चुटकी हींग डालेंगे। जीरा के भुन जाने के बाद हम इसमें दो चम्मच कुटा हुआ लहसुन और हरी मिर्च डालेंगे और इसे 20 से 25 सेकंड तक भुन लेंगे। यहाँ पर हम इनका कलर चेंज नहीं करेंगे। देखिए अब लहसुन और हरी मिर्च अच्छे से भुन चुके हैं। तो अब हम इसमें बनाया हुआ मसालों का पेस्ट डालेंगे। साथ ही मैं यहाँ पर थोड़ा पानी भी डाल रही हूँ। अब मसालों को दो से तीन मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर भुन लेंगे। तीन मिनट के बाद देखिए अब मसाला अच्छे से भुन चुका है, इसने ऑयल छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का कट किया टमाटर डालेंगे। अब टमाटर को दो मिनट तक भुन लेंगे। दो मिनट के बाद अब टमाटर थोड़ा सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसमें कट किया आलू डालेंगे। अब इसे ढककर दो मिनट तक पका लेंगे। यहाँ आलू को पकने में ज़्यादा समय लगता है, इसलिए इसे पहले डालेंगे। दो मिनट के बाद हम ढक्कन को हटाएंगे। अब इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। यहाँ गरम मसाला ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही आधा चम्मच नमक डालेंगे और कट की पत्ता गोभी डालकर सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैं यहाँ पर इसमें दो टेबलस्पून के करीब पानी डाल रही हूँ ताकि सब्जी एकदम सॉफ्ट बने। अब हम कढ़ाई को कवर करते हुए सब्जी को तब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। बीच में इसका ढक्कन हटाकर इसे चलाते रहेंगे ताकि ये तले में लगे नहीं। लगभग 10 से 12 मिनट के बाद अब सब्जी अच्छे से पक चुकी है। तो अब इसमें आधा चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे, इससे सब्जी एकदम चटपटी बनेगी। साथ ही थोड़ा हरा धनिया डालेंगे और सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब एकदम सिंपल और बहुत टेस्टी लाल पत्ता गोभी और आलू की सब्जी बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और पौष्टिक है। तो अब आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को Subscribe करना ना भूलें।